हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि एक पुलिस स्टेशन में कौन-कौन से रजिस्टर होते हैं और वो किस-किस काम में आते हैं। आई I mean mean, अगर आप एक लॉयर हैं या फिर अगर आपने कोई रिपोर्ट दर्ज कराई है या फिर आपके एंगेज कोई रिपोर्ट दर्ज हुई है तो ये आपका जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपको बारीकियां पता होना चाहिए, तभी आप अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकते हो। सबसे पहली बात यह है कि अगर कोई व्यक्ति थाने में कोई रिपोर्ट दर्ज कराने के लिए जाता है तो ऐसे नहीं कि आपने किसी थाने में कोई तहरीर दी या फिर आप कोई शिकायत कराए तो इसका मतलब ये है कि आपकी रिपोर्ट दर्ज हो गई। बिल्कुल इसका मतलब नहीं है। आपकी रिपोर्ट तभी दर्ज मानी जाएगी जब आपकी रिपोर्ट जनरल डायरी पे चढ़ा ली जाएगी, जीडी पे चढ़ जाएगी। अगर जीडी पे चढ़ गई है तो उसकी आपको एक रिसीविंग दी जाएगी, उस शिकायत की एक कॉपी दी जाएगी आपको कि आपकी रिपोर्ट दर्ज दर्ज हो चुकी है, जो कि आपको फर्स्ट इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट एफआईआर या फिर एनसीआर के रूप में हो सकती है। जीडी पे चढ़ चुकी है तो यहाँ पर जो पहला रजिस्टर होता है वो होता है जनरल डायरी, इस चीज़ को समझ लीजिए, जिस पर आपकी रिपोर्ट चढ़ती है और उसके बाद आपकी उसकी कॉपी मिल जाती है। दूसरी बात, अब रिपोर्ट दर्ज हो चुकी है, जीडी पे चढ़ चुकी है, तो अब पुलिस जो भी विवेचक है उस मामले पर जांच करना शुरू कर देता है और जो भी पर डे की रिपोर्ट होती है, जिस दिन वो गया इन्वेस्टिगेट किया, तो वो सारी डिटेल्स चढ़ती है केस डायरी पर, ठीक है, कि फ़लाने फ़लाने दिन इन्वेस्टिगेशन इन्वेस्टिगेशन करने के लिए गया और उसे ये सबूत, ये गवाह वगैरह मिले, ठीक है। गवाहों की अपनी एक फेयर लिस्ट बनती है, वो एक अलग चीज़ है। अगर 161 का बयान हो रहा है तो पुलिस 161 का भी बयान लेती है गवाहों के, ठीक है, जो भी उसके गवाह हैं उस पर साइन वगैरह नहीं लिए जाते हैं गवाह के, कि बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सर क्या जो 161 का बयान होता है उसमें क्या गवाहों के बयान सिग्नेचर लिए जाते हैं, तो उस पर सिग्नेचर नहीं होते हैं। उसके बाद जो एक रिपोर्ट तैयार होती है, अगर एविडेंस मिल रहा है तो, अगर नहीं मिल रहा है तो पुलिस क्या करती है कि वो सारी रिपोर्ट्स जो तैयार करके पुलिस अपनी एक फ़ाइनल रिपोर्ट तैयार करती है उस मैटर पर, ठीक है, और ये रिपोर्ट तैयार करके फाइनल रिपोर्ट भेजती है सीओ के पास। अगर उस फाइनल रिपोर्ट में कोई भी गलती नहीं है, कोई भी अगर त्रुटि नहीं है, तो उस मामले में सीओ क्या करता है, अपने सिग्नेचर करके और कोर्ट में भेज देता है। अब कोर्ट में वो फाइनल रिपोर्ट रिसीव हो जाती है। यहाँ पे थोड़ी समझने वाली बात है कि अगर पुलिस को एविडेंस मिल रहा है, साक्ष्य मिलते हैं, तो पुलिस क्या करती है, जो फाइनल रिपोर्ट के रूप में चार्जशीट दाखिल करती है। लेकिन अगर उसे एविडेंस नहीं मिलते हैं और अगर विटनेस वगैरह नहीं मिलते हैं तो उस मामले में जब कोई सबूत गवाह नहीं मिलेगा तो पुलिस अपनी फाइनल रिपोर्ट के रूप में एफआर यानी कि फॉल्स रिपोर्ट लगाती है। फाइनल रिपोर्ट अलग चीज़ है और फॉल्स रिपोर्ट अलग चीज़ है, इस चीज़ को आपको समझना पड़ेगा। लोग एफआर का ही मतलब फॉल्स रिपोर्ट और फाइनल रिपोर्ट लगा लेते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो जो फाइनल रिपोर्ट लग रही है कोर्ट में, एविडेंस मिल रहे हैं, तो पुलिस क्या करेगी, कोर्ट में जो फाइनल रिपोर्ट प्रस्तुत हो रही है उसके रूप में चार्जशीट प्रस्तुत होगी, ठीक है। तो इस चीज़ को समझ लीजिए, जो कि सीआरपीसी की धारा 173 के तहत प्रस्तुत होगी। तो हमने ये समझ लिया कि कोर्ट में जनरल डायरी होती है जिस पर शिकायत दर्ज होती है, एफआईआर चढ़ती है, ठीक है, जिसे हम जीडी बोलते हैं। और केस डायरी होती है, उसमें जो भी इन्वेस्टिगेशन हो रहा है उसमें डेली की रिपोर्ट होती है, ठीक है, कि इस दिन गए हमको ये डेटा मिला या ये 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 हमको एविडेंस मिला, तो वो केस डायरी पे चढ़ता है। और जो पुलिस तैयार करती है, जो रिपोर्ट तैयार करती है, ठीक है, उसको हम फाइनल रिपोर्ट कहते हैं। जब उसे कंप्लीट कर लेती है, अगर वो कोर्ट में दाखिल हो रही है, उसमें फॉल्स रिपोर्ट लग रही है, ठीक है, तो वो फाइनल रिपोर्ट होगी एफआर के रूप में। लेकिन अगर एविडेंस मिल रहा है तो वो फाइनल रिपोर्ट होगी चार्जशीट के रूप में, ठीक है।